इस question series को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और question number 13 देखते हैं a 220-115 volt 25 hertz single phase transformer has eddy current loss of 100 watt which is half of the no load loss अभी के लिए आप ये ध्यान रख लीजिए कि no load loss no load loss जब भी आए तो इसका मतलब क्या है सिर्फ और सिर्फ core loss core loss ठीक है और core loss का मतलब क्या है eddy current and hysteresis hysteresis and eddy current का combination ठीक है that is core loss तो no load loss का मतलब क्या है core loss यह आपको जब मैं OCAC test पढ़ाऊँगा तब और बताऊँगा यह वाला term आपको सुनने में दिखेगा तो अभी के लिए आप ध्यान रखिए कि जब भी no load loss की बात कर रहे है मतलब की core loss की बात कर रहे है ठीक है दिखेए at rated applied voltage ठीक है यह दे रखा था if this transformers used with primary connected to 440 volt 50 hertz means the total no load loss would be ठीक है core loss की बात हो रही है तो simply आपको दे रखा है यहाँ पर कि आपका eddy current कितना है eddy current दे रखा है आपको 100 watt ठीक है 100 watt दे रखा है और बोला है which is half of the no load loss मतलब आपका जो no load loss है मान लीजिए eddy current equal to no load loss no load loss no load loss को मैं क्या बोल रहा हूँ अभी core loss बोल रहा हूँ ठीक है तो wc core loss divided by 2 half है तो इसका मतलब core loss के अंदर क्या होगा eddy और hysteresis दोनों के बचा हुआ half क्या रहेगा hysteresis तो हम क्या बोल सकते हैं कि बचा हुआ क्या रहेगा आपका core loss जो core loss हो जाएगा यह 100 तो यह हो जाएगा 200 watt ठीक है जिसमें से eddy अगर 100 है तो hysteresis कितना हो जाएगा hysteresis भी कितना हो जाएगा यहाँ पर 1 that is 100 watt ठीक है अब आपसे पूछा है जब यह काई पर connect कर रहे हैं यह सारा काप connect कर रहे हम लोग यह 220-115 वोल्ट और 25 हट्स ठीक है तो यहां से यह मैं रफ कर देता हूं यहां से अब आपसे पूछा है कि बताईए if this transformers used to connected primary connected to 440 वोल्ट प्राइमरी मतलब की यहाँ पुराना वाला वोल्टेज क्या है 220 अब वोल्टेज कितना हो जाएगा अब वोल्टेज हो जाएगा 440 वोल्ट 50 हट्स ठीक है तो यहां से आपसे पूछा है कि बताईए no load loss मतलब core loss अब कितना है ठीक है अब आपको धि 220 डिवाइड़एड़बाइ 25 और यहां पे करेंगे तो 440 डिवाइड़एडबाइ 50 ठीक है दोनों का जो है रेशो वो क्या होना चाहिए हमारा सेम होना चाहिए तो V by F कॉंस्टेंट है क्या V by F अगर कॉंस्टेंट है तो काम हो जाएगा 440 25 तो यह भी 8.8 मतलब की यहां से क्या बूल सकते हैं कि वी बाइफ रेशो क्या आपका constant है ठीक है जैसे वी बाइफ रेशो constant हम क्या बूल देंगे कि यहां से जो hysteresis है hw2 wh1 equal to f2 divided by f1 तो यहां से wh2 hysteresis नहीं है कितना हो पुराना है 100 और यहां से f2 कितना है मारा 50 और f1 कितना है 25 तो यह हो जाएगा 25200 तो 200 वाट ठीक है तो hysteresis एडी करेंट एडी करेंट जब वी बाइफ रेशो constant है तो proportional to क्या हो जाता है frequency square तो we2 equal to we1 ठीक है we1 equal to f2 divided by f1 का whole square इसी को अगर हमनों आगे बढ़ाएंगे तो we2 equal to कितना हो जाएगा 100 f2 कितना है 50 divided by 25 का square तो यह हो जाएगा 400 तो total कोरलोस कितना हो जाएगा wh2 plus we2 that is not 400 200 plus 400 कितना हो गया 600 वाट तो 600 watt is the correct answer तो b is the right answer ठीक है आई वा समझ में क्या करना है क्या नहीं यहाँ पर confusion क्या था सिर्फ no load वाला statement confusion वाला था no load loss आज से आप क्या मनोगे core loss मनोगे इस point को में और ज़दा elaborate करूँगा जब OCSC test पढ़ेंगे ठीक है तो अभी के लिए तो इतना है और दूसरा है कि जब भी transformer ratio दे दे तो कौनसा voltage वीबाइफ रेशो में लोगे यह करेंगा कि अगला काई पर apply हो रहा है तो यह प्राइमरी पर अप्लाई हो रहा है दूसरा वाला voltage तो इसका अभी comparison किसे करेंगे हम लोग वीबाइफ का वीबाइफ वाले में जो value लेंगे वो प्राइमरी वाली ही लेंगे ठीक है तो next question की तरब बढ़ते हैं सो question no.14 देखते हैं बहुत ही अच्छा question है क्योंकि इस तरह के questions क्योंकि देखो इसमें जो language terminology है खासकर lamination की thickness की जैसे इस तरह के questions आते है तो बहुत सारे student छोड़ देते बिना पड़े देखिए मैं बता हूंगा कि eddy current का formula कि इस तरीके से thickness के हिसाब से change होगा देखते हैं ह अ 220 volt 50 hertz transformer with with 0.35 mm thick laminations has eddy current loss of 120 watt which is two third of the total loss at no load ये total loss काई पे है no load पे तो no load loss की बात करेंगे that is a core loss ठीक है if this transformer is built with 0.70 mm thick lamination and is worked from 110 volt 25 hertz then the total no load loss would be ठीक है अब आपसे बोला है देखिए पहली चीज़ तो हम ये clear कर देखिए जो भी core loss है that is core loss equal to loss at no load no load के उपर जो loss है वही हमारे क्या है असल में core loss है ठीक है और एक और चीज़ दे रखी कि आपको eddy current कितना दे रखा है 120 watt दे रखा है 120 watt दे रखा है कब जब ये 220 volt 50 hertz से हमारा operate हो रहा है और साथ में एक information ओर है कि eddy current which is 2 third 2 third of the total no load loss तो हम क्या बूल सकते है eddy current equal to 2 by 3 into no load मतलब कि no load equal to copper loss sorry core loss कर देता हूं में ठीक है no load loss equal to core loss ठीक है ये वाली information दे रखी मतलब core loss के अंदर हो क्या होगा ये जो no load loss है इसी के अंदर हमारा WH और WH रहेगा ठीक है तो यहां से अगर ये हमें 120 दे रखा है तो ये कितना हो गया 2 by 3 WC तो ये हो जाएगा WC कितना हो जाएगा 120 into 3 divided by 2 that is 120 into 3 360 by 2 180 watt तो 180 total हमारा क्या है core loss है इस वाले operating reason पे और उसमें से उसमें से कितना है 120 कितना चले जा रहा है 180 में से 120 के addy current तो बचा हुआ 60 क्या रहेगा hysteresis रहेगा बचा हुआ 60 कितना रहेगा 60 watt hysteresis रहेगा तो यहां से हमें पता चल चुका है कि WE1 और WH1 कितना है हमारा 60 और ये कितना है हमारा 120 ठीक है और यहां पर जो थिकने से जो थिकने से T वो कितना है हमारा 0.35 mm अब आपसे पूछा है कि बताइए अगर हमारा जो operating point operating point क्या हो जाए 110 volt हो जाए और 25 hertz frequency हो जाए और thickness कितना हो जाए thickness हो जाए point thickness यह T1 यह T2 thickness यह हो जाए हमारा point से मतलब लगब लगब डबल हो गया तो यहाँ पर बताना है आपको कि no load loss कितने होंगे मतलब आपको क्या पता करना है यहाँ से पता करना है WH2 भी पता करना है WE2 भी पता करना है और total core loss जो होंगे वो क्या हो जाएंगे WH2 plus WE2 का combination तो यहाँ से चली देखते हैं सबसे पहला कदम क्या करेंगे हम लोग V by F ratio constant है या नहीं है 220, 50, 220 का कितना हो गया आधा हो गया voltage 110 और frequency क्या हो गया frequency भी आधा हो गया मतलब V by F ratio क्या है हमारा constant है तो यहाँ से एक बात तो थो थाहिए कि V by F ratio क्या है हमारा constant है जैसे V by F ratio constant होता है तो यहां से WH is proportional to frequency हो जाएगा तो WH2 divided by WH1 equal to F2 divided by F1 क्योंकि lamination का hysteresis से कोई लेना लेना नहीं है lamination का किसे लेना देना है eddy current से तो यहां पर hysteresis तो हमारा जो normally निकलता है वैसे ही निकलाएगा WH1 कितना है 60 है 60 F2 कितना है frequency that is F2 25 और यह है 50 तो यह हो जाएगा हमारा 30 वाट हो जाएगा हमारा hysteresis loss ठीक है frequency down हो रहा है और V by F ratio constant है तो hysteresis loss भी क्या होना चाहिए काम होना चाहिए डारेक्ली आप इतना करने की जरूद भी नहीं थे डारेक्ली आप बूल सकते का आदा होगा ठीक है यह करके दिखा रहा हों में अदर्वाइस आप नॉर्मली जब अब्जेक्टिव इजाम्स होते हैं तो देखिएगा V by F constant या proportionality sign अगर हटेगा तो सारी का सारी k constant में ही हो जाती है बट इस दफे हमें अगर थिकनेस की बात करी है तो हम लोग सिर्फ और सिफ थिकनेस को हम लोग क्या बोल सकते W is proportional to frequency square और थिकनेस का भी square तो यह formula आपका एक नया इंट्रोड्यूस हुआ है नया नहीं है असल में हम लोगों ने जब eddy करें नॉर्मली क्योंकि हर जगे नहीं होगा थिकनेस की बात जितने भी question जानतर question में थिकनेस की बात कभी नहीं करी जाएगी क्योंकि वो एक हमारा constructional feature है ठीक है क्योंकि lamination थिकनेस जाज़ा हम लोग क्या कर सकते हो operating engineer नहीं कर सकते जैसे हमारे पास अगर transformer बन के आ चुका है तो फिर उसका हम लोग lamination नहीं बदल सकते as a design engineer problem है यह कि जो design कर रहा है वही change कर दे रहा है अगर इस तरीके से तो हम क्या बुलेंगे कि eddy current में जब thickness का consideration लेना पड़ेगा तो directly proportional to thickness square ठीक है तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा जब भी अगर thickness की बात नहीं करेगा तो इसको constant में ले लेंगे ठीक है और thickness की बात करेगा तो t square के proportional हो गया अब दिखिए ध्यान से थोड़ा logic लगाईए कि thickness हो रही है डबल और frequency क्या ह हो रही हाफ मतलब एक तरफ frequency हो रही हाफ और थिकनेस हो रही है डबल मतलब कोई अंतर पढ़ना चाहिए क्या एडी करेंट पर नहीं पढ़ना चाहिए 120 का 120 सी निकलना चाहिए फिर भी हम करके देखेंगे यहां पर अधरवाइस तो यहां पर directly आप क्या बूल सकते है इट यहां पर कितना हो जाएगा 25 divided by 50 और यहां पर 7.70.35.35 का square ठीक है तो एक जैसी बात है ठीक है यह डबल हो गया यह डबल हो गया तो लगबग लगबग we2 equal to हो जाएगा we1 into यह 1 पूरा पूरा रिश्यो क्या हो जाएगा 1 हो जाएगा तकरीबन तकरीबन 120 वाट जो कि हम लोगों ने तो यही देखके बता दिया था answer तो इसका फिर भी आप लोग उकली में ने कर दिया है अब आपको पूछा है कि total no load loss बताना है आपको तो total no load क्या बोलेंगे हम लोग कि hysteresis का यह 30 आया है 30 प्लस 120 तो total जो कोर लोस होगा वो कितना हो जाएगा डबल्यू एच्टू प्लस डब्ल्यू एटू तो यह हो जाएगा हमारा 30 प्लस 120 डेट इस 150 वाट ठीक है 150 वाट इस दी करेक्ट एंसर तो एस दी करेक्ट अप्शन ठीक है तो चलिए नेक्स कोशन की तरब बढ़ते हैं तो कोशन नमर 15 की तरब बढ़ते हैं और ट्रांसफोर्मर फेट फ्रॉम एल्टरनेटर यह क्या है बहुत जादे स्टूडेंट्स चौक जाएंगे ट्रांसफोर्मर की केस में अल्टरनेटर देखके ठीक है आपको बहुत जा सब्सक्राइब करेंट जाएंगे ट्रॉम एल्टरनेटर का क्या होगा प्राइमोर का इस्पिट ड्रॉप हो गया असी परसेंट तक ठीक है देन एडिकरेंट निस्टरिस लॉसस इन दे ट्रांसफोर्मर वोड़ बी रिस्पेक्टिवली इस तरीकिस दे रखा है एजूम व क्या रखना है आपको कॉंस्टेंट रखना है अब दीखें यहां पर क्या हो रहा है एक ट्रांसफोर्मर आपको दे रखा है सपोस करिए यह ट्रांसफोर्मर है ठीक है यह ट्रांसफोर्मर है ट्रांसफोर्मर इसको जो सप्लाई दे रहा है वो है हमारा अल्टरनेटर इसक कोई न कोई mechanical moment होगा कोई न कोई mechanical moment होगा RPM में RPM revolution per minute ठीक है या फिर RPS revolution per second और इधर electricity produce होगी मतलब इधर mechanical energy और इधर क्या हो जाएगा आपका electrical energy और यही RPS इधर जाके क्या बन जाता है cycles per second जिसको हम क्या बोलते हैं frequency बोलते हैं ठीक है मतलब क्या बोल सकते हैं हम लोग कोई भी alternator है तो इधर की side में हम लोग RPM बोलेंगे या फिर हम क्या बोल सकते RPS बोल सकते revolution per second और revolution per minute और इधर जो electricity generate होगा ये भी cycles per second मतलब की hertz हो जाएगा तो इन दोनों के बीच में जो relation है N is equal to 120 F by P ठीक है 120 F by P मतलब की हम क्या बोल सकते हैं P number of poles is constant 120 constant number of pole constant तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं कि जैसे जैसे हमारी speed vary करेगी वैसे हमारा क्या vary करेगा frequency vary करेगा मतलब speed is directly proportional to क्या बोल सकते हैं हम लोग frequency speed is directly proportional to क्या हो गया हमारा frequency हो गया, ठीक है, अब आपसे question में क्या दे रखा है, आपको बोला है कि यहाँ पर hysteresis या eddy current, eddy current दे रखा आपको लगबबब 50 watt और hysteresis दे रखा आपको 100 watt ठीक है, और यह कहाँ पर दे रखा आपको 230 volt और 50 hertz frequency, और यहाँ से बोल दिया, अब V by F क्या आपको रखना है constant रखना, assume कर लीजिए, मतलब किसी एक certain frequency F1 पर यह सारा का सारा data है, क्योंकि voltage की बात नहीं करें, क्योंकि speed change मतलब की frequency change, और V by F constant तो सिर्फ frequency पर dependency से हम लोग question कर देंगे, आपसे पूछा है कि बताए, individually hysteresis और eddy current loss कितने होंगे, जब speed कितना हो जाए, 80% drop हो जाए, मतलब की speed जो F2 है, speed कहा तक हो गए, 80% तक drop हो गए अब तो drop to 80% ध्यान रखना, drop to 80% या drop by 80% में अंतर है drop to मतलब 100 था अब कहा पे चल रहा है, 80 पे चल रहा है इसका मतलब जो frequency भी कहा तक हो गए, जब तक speed vary करी, तो frequency vary करेगी तो यह हो गया, 80% of previous value, previous value F1 थी अब कितना है, इसका 80% value है, जब तो drop to 80% of its previous value और यहाँ पर आपको क्या find करना है W E बता और W H बताना है, ठीक है तो यहाँ से थोड़ी देर के लिए हम लोग W H proportional to क्या होगा frequency, तो W H 2 divided by W H 1 equal to F 2 divided by F 1, तो W H 2 equal to W H 1 कितना है, यह 1 1 मान लेते 108, F 2 कितना है, हमारा F 2 है, 0.8 F 1 और यह भी F 1, तो F 1 F 1 cancel out तो यह हो जाएगा हमारा 80 वाट, यह कितना हो गया, 80 वाट तो नया hysteresis loss कितना हो गया, हमारा 80 वाट हो गया, और यहाँ पर AD current अगर देखें, तो W F constant है, तो proportional to क्या बोल सकते है, F square तो W E 2 divided by W E 1 equal to F 2 divided by F 1 का square, तो इसका मतलब W E 2 equal to कितना हो जाएगा, AD current 1 कितना है, 50 है, और F 2 कितना है हमारा, 0.8 F 1 divided by F 1 का square, तो यह cancel out, तो यह तक्रीबन, तक्रीबन, अगर हम लोग किल से से करके देख लेते 2 मिलिट में, तो यहाँ पर 0.8 square into 50 तो यह हो जाएगा 32 Watt, तो आप से क्या पूछा है, दियान से लगाना option, कि पहले क्या है, पता चले पहले आपने यहाँ पर eddy current है, आपने पहले hysteresis वाला लगा दिया, तो ध्यान रखना, पहले eddy current and hysteresis है, मतलब पहले eddy current वाल लगाना, मतलब 32 तो 32 तो दो जगे दे रखे हमें, और hysteresis कितना 80, तो B is the correct answer, तो यहाँ से हम लोग इस तरीके से question को कर दिये यहाँ पर alternator देकर, उसकी speed देकर आपको क्या किरा है, confuse किया है या फिर आपको बोल सकने है कि additional information यह पता होनी चाहिए यह information हम लोग, जब power system में discuss करेंगे, stability वागे तो वहाँ पर बहुत detail में discussion करेंगे modeling करेंगे, mechanical से electrical में conversion करने के लिए हम लोग इस alternator क्या करेंगे modeling करेंगे, इसी modeling को आप swing equation के नाम से जानते हैं तो stability वाले topics में हम लोग करेंगे अभी आपको ध्यान रखना है, prime more का speed मतलब क्या हो जाएगा, frequency हो जाएगा मतलब कि अगर हम यहाँ से load कम जादा करते हैं, तो वहाँ पर हमारे power plant में किस पर अंतर पढ़ता है, frequency पर अंतर पढ़ता है मान लीजे, यहाँ पर अगर हम लोग load बढ़ा देते हैं, तो महाँ frequency down हो जाएगा, और यहाँ पर load कम कर दें, तो महाँ frequency क्या हो जाता है बढ़ जाता है, तो चलिए इसी के साथ यह question खतम होता है, next question की तरफ बढ़ता है so next question देखते, question number 16 in a transformer, AD current loss is 100 watt, which is half of the total core loss, ठीक है, अभी तक जितना आ रहा था, which is half of the no load loss और इस तरीके से language use कर रहे थे बढ़ यहाँ पर clearly लिखा है, total core loss, तो no load loss का मतलब भी core loss ही होता है, इस बोद दी constant, कहीं पर भी अगर आपको V by F constant अगर लिखा हुआ नहीं रहे और आपको समझ नहीं आ रहा है कि voltage के साथ क्या करना है, तो ऐसे time पर आप मान लीजिएगा कि V by F क्या है constant होगा, ठीक है, common sense basis पर लगाईएगा, ठीक है, तो यहाँ तो मैंने लिख दिया है कि assume V by F constant अगर नहीं भी लिखा रहा है, तो common sense लगाईएगा, देखते हैं, question number, इस question को deal करना है, तो हम cases बना लेते हैं, सबसे पहले चीज, तो eddy current हमको दे रखा है, 100 watt, ठीक है, eddy current दे रखा है, 100 watt, which is half of the core loss, तो core loss का रहेगा, hysteresis रहेगा, तो यह information 1, 1, मिल चुकी हमारी core loss भी 1 हो चुका है, और यह कहां पर आया है, कोई thickness T1 होगा, कोई frequency F1 होगा, यहां पर आया है, ठीक है, अब देखते हैं, कि next आपको क्या बोला है, कि बटाईए, जब आपकी जो ठीकने से 10% से increase कर जाए, मतलब T2 जो है, वो हो जाए 1.1 T1, और F2 जो हो जाए, 1.1 F1, 10% का मतलब 10% बढ़ा दिया, मतलब 1.1, तो आपको ध्यान रखना यह 10% increase को इस तरीके से लिख सकते 1.1 time of T1 तो अब यहां पर देखें, तो अगर V by F constant है, तो hysteresis का relation क्या हो जाएगा, हमारा hysteresis, relation, proportional to frequency, तो यहां पर WH2 divided by WH1 equal to F2 divided by F1, तो यहां पर WH2, WH1 कितना है, हमारा 100 है, 100, frequency F2 कितना है, 1.1 times of F1 divided by F1, तो cancel out, तो यहां से हो जाएगा 100, यह तकरीबन तकरीबन 110 Watt, 110 Watt हो जाएगा, ठीक है, तो यहां 110, आपसे पूछा है, कोरलोस, मतलब addition करना है, 110 में, अभी हमको AD current भी, प्लस करना पड़ेगा, अब AD current देखी, AD current के साथ, अगर देखा जाए, तो हम क्या बोल सकते, AD current, is proportional to normally, V by O, F, अगर constant होता है, तो frequency square, बट यहां पर क्या है, thickness भी है, तो यह क्या हो जाएगा, टी स्कूर भी रहेगा, तो यहां पर W2 divided by W1 equal to, यहां पर क्या हो जाएगा, F2 divided by F1 का square, और T2 divided by T1 का square, तो यहां पर W2 क्या हो जाएगा, यहां पर W1 कितना है हमारा, 100 है, 100 रख देते हैं इधर और यह हो जाएगा हमारा चलो इधर कर देते हैं 100 को 100 को इधर कर देते और F2 कितना है हमारा 1.1 F1 और divided by F1 का square और यह भी 1.2 कितना है 1.1 of T1 divided by T1 का square तो यहाँ पर अगर हम लोग calculate करें तो 1.1 1.1 का क्या है दो बार square है तो 1.1 square into 1.1 square into 100 तो लगबग लगवा 146.41 तो इसका एंसर कितना आ जाएगा 146.41 ठीक है अब हमारा hysteresis भी नया पता है और AD current भी पता है तो जो दोनों को अगर plus कर देंगे तो नया क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 1110 प्लस 146.41 तो 156 और 157 लगबग 256.41 तो A is the correct option ठीक है तो यहाँ पर जो ठीकने से यह वाला term नहीं लेते हैं तो भी आपका कोईनों को answer match कर जाता है कई बार ठीक है तो आपको aware रहना है यहाँ पर ठीकनेस जब भी दे तो आपको AD के साथ यूज़ करना है और क्या है T square के proportional ठीक है तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है इतना करने के बाद अब आप सारे question कर सकते हैं बहुत सारे variation और बाकी है उन variation को भी cover करूँगा तो चलिए next question की तरफ बढ़ते हैं जहां पर हम लोग और variety के questions देखते हैं अब question आप कैसे करिएगा कि थोड़ी दर के लिए question जब भी लोग बोलते हैं कि online class में doubt बहुत अच्छे से clear नहीं होते हैं बट depend करता आप इसको किस तरीके से use कर रहे हैं तो offline class में जब भी हम लोग question देते हैं तो आपको time देते हैं question solve करने के लिए और आप उस time में क्या देखते हैं अपनी mistake पकड़ते हैं बट online में यह सुईदा नह उनको match करिए अगर perfectly match हो रहा है इसका मतलब आप see करें हैं ठीक है और match नहीं हो रहा है या गलत आ रहा है तो किस वज़े से गलत आ रहा है आपको गलतिया पकड़ने हैं आपको one by one हर एक दिन कुछ ने कुछ mistake करना है मतलब question दर question सीखते जाना है ठीक है question में अब solve करते time प variation देखते हैं so question no.17 देखते हैं the hysteresis and eddy current losses of a single phase transformer working on 200 volt 50 volt supply are WH and WE respectively fully stop the percentage decrease in this load in this losses the percentage decrease in this losses when operated on 160 volt and 40 hertz supply would be respectively ठीक है इस question को आप वीडियो को pause करिये पहले question खुद से try करना है पहला step ध्यान रखिएगा V by F ratio constant है या नहीं है और जल्दी से question 4 option है आपके पास और करके दिखाईए ठीक है जब तक मैं solution करता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास क्या है V by F ratio constant है के नहीं क्योंकि 200 divided by 50 तो कितना हो जाएगा 544 आ जाएगा और 160 divided by 40 यह भी 4 आ जाएगा मतलब कि V by F ratio क्या है आपका इस question में constant है ठीक है तो यहाँ पर हम क्या बोल देंगे कि यहाँ पर WH1 और WE1 यह hysteresis losses है हमारे कहां पर 200 volt 50 हट्स पर ठीक है और आपको निकालने हैं WH2 और WE2 निकालने हैं कहां पर 160 वोल्ट और 40 हट्स पर ठीक है तो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले तो हमें पता है WH is proportional to F when V by F is constant तो WE2 divided by WH1 equal to F2 divided by F1 तो WH2 equal to क्या हो जाएगा F2 कितना हो जाएगा 50 not 50 यह हो जाएगा F2 यह हो जाएगा हमारा F1 तो यह हो जाएगा हमारा 40 divided by 50 into WH1 ठीक है तो WH2 कितना हो जाएगा 4 by 5 कितना हो जाएगा 0.8 तो 0.8 WH1 इसका मतलब क्या हो गया hysteresis loss कितना decrement हो गया 20% decrease हो गया कितना हो गया 20% decrease आपसे पूछा है पहले नंबर पे को हो ने this loss is when operated on supply would be respectively मतलब पहले है आपका WH और बाद में है WE ठीक है तो WH कितना है 20 है तो यहीं से हमारा answer tick हो जाता है क्योंकि एक ही 20 है तो यहां से यह answer tick कर सकते हो बट फिर भी हम लोग eddy current के लिए भी निकालेंगे तो eddy current के लिए क्या हो जाएगा eddy current के लिए w e w e v by f constant है तो proportional to f square तो w e2 divided by w e1 equal to f2 divided by f1 का square तो w e1 equal to कितना हो जाएगा यहां पर तक्रिबन तक्रिबन 4 by 5 तो e1 और 4 by 5 का square ठीक है तो यह हो जाएगा हमारा तक्रिबन तक्रिबन 64 ठीक है तो .64 w e1 equal to w e2 इसका मतलब क्या हो जाएगा 108 मैं से 1 मैं से 0.64 मैं बचा हुआ, 50% बचा सब्सक्राइक, से B 마ाय मतलब 10% इंक्रिमेंट लिखना है तो हम 0.90 से लिखने के तरीके हैं बहुत सा रिषर्ट रहता है इसको लिखने Jim तो एक आप बाकी मैंने इसके लिए बता दिया आपको ट्रेक है तो यहाँ पर क्या आजाएगा हमारा B is the correct option ध्यान जरूर रखेगा कि पहले क्या लिखाया डबली वे लिखाया डबली वे लिखाने तो गडबड हो जाएगा इदर उदर कर दिया तो ठीक है तो question number 17 हो गए question number 18 की तरफ बढ़ते ही